हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यटूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर SD कार्ड से या मेमोरी कार्ड से डिलीट हुआ फोटो वापस नहीं आ रहा है रिकवर नहीं हो रहा है तो कैसे आप रिकवर कर सकते हैं तो गाइस आसान तरीका बताने वाले हैं तो उडियो को लाज तक देखते रहें उडियो पसंद आये तो उडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं पर अपने file manager को open करते हैं अब आते हैं नीचे और यहां पर हमारे पास SD card है और हम SD card पर click करते हैं click करने के बाद new folder यहां पर बना हुआ है इस पर हम click करते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं 5 photo हमारे इस gallery वाले photo में है यहां पर हम इसे सभी को यहां से फिलेक्ट कर देते हैं और फिर यहां से अगर डिलीट करेंगे तो यहां से डिलीट हो जाएगा लेकिन ध्यान रखना अगर आप file manager से SD card का photo डिलीट करेंगे तो recover नहीं होगा वो नहीं आएगा यहां पर आप देख सकते है देखिए यहां पर लिखा हुआ रहा है इस files cannot be recovered after being deleted तो यहां से अगर डिलीट करेंगे तो यह परवन ही डिलीट हो जाता है लेकिन गाइस अगर आप इसी photo को अगर गैलरी से डिलीट करते हैं या फिलीट किये रहेंगे तो यह वापस आ जाएगा चलिए हम किलिक करते हैं गैलरी पर और आपको दिखाते हैं डिलीट करके वापस लाकर तो हम किलिक करते हैं गैलरी पर इस वरकार का open होगा आपको album पर किलिक कर देना है या जो photo delete करना चाहते हैं फिर यहां other पर हम किलिक करते हैं तो जैसे किलिक करेंगे यहां पर new folder है इसी में 5 photo है अगर मैं इस इसे किलिक करता हूं तो आप यहांसे देख सकते हैं और चले हैं सभी को flat कर देते हैं select all और अब हम यहांसे इसे delete करते हैं और delete all item फोटो यहां से delete हो चुका है अब गैश डिलिट तो हो चुका है चले आपको दिखाते हैं फाइल तर वंजर में चलते हैं SD card पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर new folder में एक भी photo नहीं बचा है अब guys अगर record करना है वापस लाना है तो फिर क्या करना है simply आपको फिर से gallery को open करना है यहाँ पर इस प्रकार open होगा वो सकता आपके photos वाले option पे हो आपको सबसे पहले album पे क्लिक करना है यहाँ पर मैंने क्लिक कर रखा है फिर आपको recently deleted नाम का एक option मिलेगा इस पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ से सभी को filter कर लेना है तो guys यहाँ से मैं सभी को filter कर देता हूँ फिर यहाँ restore का एक option इस पे क्लिक करना है यहाँ पर restore पे क्लिक कर देना है restore हो जाएगा अब अगर बैक आते हैं और यहाँ पर आपको दिखाते हैं तो new folder में 5 photo show रहा है इसी के आप recover कर सकते हैं तो guys इस तरीके से आप recover कर सकते हैं किसी भी photo को तो आज की दूंबस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू